सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल सुनिपट 24 को सबसे पहले लेतेस्ट ख़बरे देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए नमस्कार मैं निखिल मदान सभी सुनिपट वासियों को खर्याना परदेश वासियों को दिवाली की बहुत सारी हार्दिक शुब कामनाई देता हूं और इस बार हमें दो दिवाली मनाने का मुका मिल रहा है एक तो बरोदा की जीत का और एक दिवाली की भी आपको बहुत-बहुत हार्दिक शुब कामनाई देता हूं और मैं आप सबसे अपील भी करता हूं कि इस बार दिये जलाएं, पटाके बिल्कुल ना जलाएं, जिस तरी के आप पॉल्यूशन को देख रहे हैं, पॉल्यूशन का ध्याम रखते हुए, सिरफ आप दीप जुलाकर दिवाली मनाएं, जैहिन जैवाल नश्कार, मैं योगेश पाला रोडा, आप सबी सोनिपत वासियों को दिपावली की हार्दिक बधाईव शुक कामने देता हूं, और इश्वर से प्राथना करता हूं, कि यह दिपावली आपके जीवन में धेरो खुश्या लेकर के आए, सुक समरीदी लेकर के आए, आपसे आगरे वेप्राथना है, कि पठाकों का कम से कम प्रियोग करें, इस्तमाल करें, और अधिक से अधिक दियों का प्रियोग करें, सब्देशी चीजों का प्रियोग करें, एक बार फिर से, मेरी तरफ से, भारतिय जंता पाट्टी की तरफ से, आप सभी को दिपावली की हार् पर्व की हार्डिक शुब कामना है, मैं भगवान से प्राठना करता हूँ, यह रोशनी पर्व आप सब के लिए मंगल कामना हो, सुब हो, आप सभी के लिए यह पर्व नई खुश्या लेके आए, आप सभी के उठवर भविश्य के लिए, मैं आपको दुबारा से नव समस्कार सब को, सबसे पहले मैं पूरे हर्याना वासियों को और खास कर अपने खर खोदा हलके के वासियों को दिवाले की हार्दिक बधाई देता हूँ, आपका बारम बार धन्यवाद करता हूँ, और जो मेरे को जन्ना एक जन्ता पाल्टी में आदरनी है, हमारे जन्ना ए भी राजनीतिक दल आये हैं खर खोदा हमेशा उपेक्षा का शिकार बेद बाव का शिकार होता है तो पहली बार हमारे खर खोदा अलके की किसे ने सुद लिये और मैं नित्रतव का बारंबार धन्यवाद करना चाहता हूं और समस्त अपने खर खोदा अलका वासियों को फिर मैं तरूर देविदास अपनी और भारतिय जन्ता पार्टी की ओर से संपूर्ण सोनी पजिला वासियों को दिवानी की हादिक शुब कामना देता हूं एवं इश्वर से प्रातना करता हूं कि आने वाला समय आने वाला साल आप सभी के लिए मंगल मैं हो आपका बहुत अपना योगदान दे सकेंगे ये बातें निखिल मदान ने पायल प्यूटिक अकैडमी द्वारा करवाए गए दिवाली उत्सव के कारिकर में बता और मोक्यातिती पहूंचने पर कही हूं मदान ने सभी से अपिल की है कि इस बार सभी परदूशन मुक्त दिवाली बनाए निखिल ने कहा कि दैनिक इस्तेमाज में होने वाला प्लास्टिक बहुत कम रिसाइकल हो पाता है सिंगर यूज प्लास्टिक जमीन के साथ सिव्लेज निकासी में भी बड़ी बाता पैदा करता है इनी ठैलियों को बेसारा गाए खा कर काल का ग्रास बन जाती है प्रियाबरन के दृष्टी से हो रहे इस लुक्सान को कम फीरता से लेना चाहिए सभी दैनिक जीवन में कपड़े और जूट के खैलों का ही इस तैमाल करें इसलिए आज से ही प्लास्टिक का बहिश कार करें सोनीपट 24 के लिए रमेश कुमार की रिपूर्ट चलाईए अपने शहर की पूरे हर्याना परदेश की पॉल्यूशन को देखते हुए और इन्वार्मेंट को देखते हुए हमने ये केम्पेंट चलाई है जितना ज्यादा आप जूट बैक्स पे या कपड़े के बैक पे शिफ्ट करोगे उतना हमारा इन्वार्मेंट सेफ होगा तो पूरे सुनीपद के लिए कि यह जूट बैक्स करें जादा से जादा हम लोग अवैर करेंगे बताएंगे कि भई हमने यह भूहिम चलाई है आप भी इसका हिस्सा बनो और आपको कहीं लगता है कि कोई इवेंट कोई भी एंजियो कोई भी ट्रस्स इसा इवेंट कर रही है जहां पर हमें अपने जूट बार बर भी आएंगे क्योंकि जितना ज्यादा आप लोग इनको यूज करोगे क्योंकि यह आप इसको बार बार यूज कर सकते हैं इसको आप वाश भी कर सकते हो बार बार यूज भी कर सकते हैं और 100% recyclable है उससे क्या benefit होगा हमारा environment खराब नहीं होगा और जब यह खराब होएंगे आप इनको डिस्पोस करोगे फैक होगे तब भी वापिस से रिसाइकल के लिए जा सकते हैं तो यह पूरे सोनिपत को समझना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी जगा पर मैं देखता हूं गंदगी के अंदर पॉरतिन्स पड़े होती हैं और जितने भी हमारे हवार के लिए जो शीद अच्छी कर सकता हूं ज्यादा से ज्यादा करने ही कोशिश करूंगा तो आप लोग साथ दोगे तो उसको और अच्छे तरीके से कर पाएगी